नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का Ram study channel में स्वागत है। यहाँ पर बात करने वाले हम लोग INDIAN AIRFORCE intake zero two twenty twenty के बारे में, जिसका एनरोलमेंट लिस्ट परसों आया था, ठीक है। उसके ऊपर हम लोग कुछ बात करने वाले हैं कि एडवांस intimation लिस्ट क्या होता है, P-5 फॉर्म कैसे भर सकते हैं, कंसेंट फॉर्म किसके लिए है, सबके लिए है क्या कंसेंट फॉर्म, वो बात करेंगे। कोविड नाइन्टीन अंडरटेकिंग किसके लिए है, मतलब इसको भरने के बाद हम लोग को क्या करना पड़ेगा कोविड नाइन्टीन के प्रिकॉशंस के लिए। और, और पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं जिनका 21 हो गया है। जैसे मान लो किसी किसी का डाउट था कि सर जो 21 प्लस एज हो चुका है उन लोगों का भी ज्वाइनिंग लेटर आया है, उनका क्या डा-, उनका क्या चक्कर है, उसके ऊपर बात करने वाले हैं। ज्वाइनिंग टाइम मेडिकल क्या पूरा का पूरा कंप्लीटली मेडिकल होगा, वो डिस्कस करने वाले हैं। और एक्स एन वाई का कट ऑफ पता चल गया है, पता चल गया है कितना कट ऑफ गया है एक्स एन वाई का। और ए बी सी क्या है, जो आप लोग का ज्वाइनिंग लेटर में लिखा हुआ है ए बी सी ऐसे लिख के आया है, वो सब क्या है, पूरा का पूरा डिस्कस करने वाले हैं। तो जिस चीज़ का ये डाउट है, ये सब इनमें से किसी, को, कोई सा भी डाउट है तो वीडियो कंप्लीटली वॉच कीजिएगा, आप लोगों का सब डाउट जो है क्लियर हो जाएगा। उससे पहले इस वीडियो का मोटिवेशन है कि सारी दुनिया कहती है हार मान लो, लेकिन दिल धीरे से कहता है एक बार और कोशिश कर, तू जरूर कर सकता है। तो I hope इसका मतलब समझ गए होंगे आप लोग। सबसे पहले आते हैं हम लोग एडवांस intimation लिस्ट क्या होता है। देखिए एडवांस intimation लिस्ट का मतलब होता है बेसिकली, मैं आपको, अ, आसान, अ, मतलब आसान शब्दों में बताता हूँ कि जैसे मेन कैंडिडेट है, स्टैंड बाई कैंडिडेट है, अगर मेन कैंडिडेट का ज्वाइनिंग लेटर हो जाता है, उसका ज्वाइनिंग लेटर तो गारंटीड आएगा ही आएगा। अगर वो मान लीजिए कि ज्वाइनिंग पे किसी कारणवश नहीं जा पाता है, ठीक है, ठीक है, किसी कारणवश नहीं जा पाता है या वो मेडिकल में आउट हो जाता है वहाँ से, ठीक है, तो जो प्लेस खाली रहता है उसको स्टैंड बाई से फिल करते हैं। और किसी कारणवश स्टैंड बाई भी नहीं जा पाया वहाँ पे, तो जो खाली सीट रहेगा उसको एडवांस intimation लिस्ट के द्वारा भरा जाएगा, ठीक है। क्योंकि इस बार जो है स्टैंड बाई का बहुत ही कम चक्कर है, मतलब बहुत ही कम कैंडिडेट है, ज़्यादा कैंडिडेट नहीं है इस बार स्टैंड बाई के, तो intimation लिस्ट जो है इस बार काफ़ी कैंडिडेट का जो है चांसेस हो सकता है। क्योंकि देखिए मैं आपको एक सच सच बात बताता हूँ कि अभी तक जो है जितना भी इंटेक हुआ है एयरफोर्स का, अभी तक उसमें एडवांस intimation लिस्ट में किसी का भी नहीं हुआ है। ये शॉकिंग न्यूज़ है, लेकिन ये ट्रूथ है, सही है कि अभी तक जो है जितने भी इंटेक हुए हैं उनमें जो है अभी तक किसी का भी जो है एडवांस intimation लिस्ट में नाम नहीं आया है। जो, अ, 12 जुलाई को आने वाला है उसमें किसी का नाम नहीं आया है, ठीक है। तो इसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं, मतलब इस बार जो है आ सकता है। क्यों आ सकता है? क्योंकि इस बार वैकेंसी जो है इंक्रीज हुआ है। पहले चलते हैं हम लोग कितने लड़के हैं, लड़के हैं जो एडवांस intimation लिस्ट में हैं, ठीक है। तो वीडियो को कंप्लीटली वॉच कीजिएगा आप लोग, हम लोग वहाँ पे चलते हैं। सबसे पहला है advance intimation list of X group. तो जो एक्स ग्रुप में लड़के हैं वो हैं, आप लोग देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं यहाँ पे कि this list to be intimate that are that you are likely to be considered for enrolment tentatively plan on 29 July और लेटर, ठीक है। 29 जुलाई तक आप लोग को प्लान किया जाएगा बुलाने के लिए, ठीक है, इन अबव मेंशन ग्रुप और ट्रेड, ठीक है। यही सब लिखा हुआ है, आप लोग को बेलगावी में रिपोर्ट करना होगा अगर वो सीट खाली होता है तो, ठीक है। कितने कैंडिडेट है वो देख लेते हैं हम लोग। तो इसमें जो है 270 कैंडिडेट जो है एडवांस इंस्टीमेशन लिस्ट में है। देखिए एडवांस इंस्टीमेशन लिस्ट में जो है 270 कैंडिडेट हैं इस बार, ठीक है। और बाई में भी कम से कम जो है स्टैंड बाई में भी 230 कैंडिडेट हैं, लगभग 230 कैंडिडेट हैं। तो अगर मैं एक ओवरऑल बात कहूँ कि मान लीजिए कि मेन कैंडिडेट जो है, कुछ कैंडिडेट जो होते हैं, मान लीजिए कि 100-200 कैंडिडेट जो है या 500 कैंडिडेट किसी कारणवश वहाँ पे जा नहीं जा पाते हैं, ठीक है। तो स्टैंड स्टैंड बाई तो क्लियर हो जाता है, लेकिन एडवांस एस्टिमेशन लिस्ट जो है बहुत ही मतलब आ, बहुत ही मतलब गलत मतलब क्लियर नहीं हो पाता है काफ़ी लड़कों का, ठीक है। तो एडवांस एस्टिमेशन लिस्ट वाले जो है वो मतलब अपना वेट ना करें कि हमारा ज्वाइनिंग आ सकता है कि नहीं आ सकता है, आप लोग जो है अगले इंटेक की तैयारी करना स्टार्ट करें, ठीक है। तो मैंने बता दिया कि एडवांस एस्टिमेशन लिस्ट का मतलब क्या होता है, कितने कैंडिडेट एक्स ग्रुप में आप देखते हैं वाई ग्रुप में, ठीक है। तो वाई ग्रुप की अगर बात करें तो एडवांस एस्टिमेशन लिस्ट में वाई ग्रुप में दो सौ उनतीस कैंडिडेट हैं, ठीक है, 270 उसमें, दो सौ उनतीस कैंडिडेट इसमें। अब देखिए स्टैंड बाई जो है, स्टैंड बाई जो है एक्स ग्रुप में, वाई ग्रुप में बहुत ही कम है, मतलब ना के बराबर है, ठीक है, मतलब ज़्यादा कैंडिडेट नहीं है मतलब वाई ग्रुप में स्टैंड बाई में। तो इसमें जो है कुछ कैंडिडेट का क्लियर होने का चांस बनता है। वैसे तो वाई ग्रुप में बहुत ही कम लड़कों का स्टैंड बाई ही क्लियर होता है, तो एडवांस इंस्टीमेशन लिस्ट के बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ, ठीक है। आप लोग जब आएगा बारह जुलाई को, मतलब इसका तो आने वाला है पच्चीस अगस्त को, जब आएगा तो आप लोग देख लीजिएगा कितने कैंडिडेट का होता है, मैं आपको अपडेट दे दूंगा, ठीक है। उसके लिए आप लोग को चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, ठीक है। अब जो है इसमें दो सौ उनतीस कैंडिडेट हैं, ठीक है, एडवांस इंस्टीमेशन लिस्ट में। तो ये क्लियर हो गया आप लोग का पहला पॉइंट कि एडवांस इंस्टीमेशन लिस्ट क्या होता है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग दूसरे पॉइंट पे, पी फाइव फॉर्म कैसे भरें। तो पी फाइव फॉर्म जो है आप लोगों को कैसे भरना है उसको देखते हैं हम लोग। पहले पी फाइव फॉर्म होता कैसा है वो देखते हैं पहले। पी फाइव इंफॉर्मेशन शीट, तो जिस जिसका ज्वाइन लेटर आया है उन लोगों को जो है ये फॉर्म भर के वहाँ पे लेके जाना है। आप लोग क्या कीजिएगा इसको कि आप लोग जाके साइबर कैफ़े में इसका प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा, दो पेज में निकलेगा ये, दो पेज में इसको निकलवा के, ठीक है, तो आगे पीछे नहीं, अलग अलग पेज पे निकलवाइएगा, ठीक है। उसके बाद से इसको कैपिटल लेटर में पूरा का पूरा भरना है इसको। अगर आप लोग को कोई मिस्टेक होता है, नहीं भर पा रहे हैं, तो आप लोग कमेंट ऑप्शन में कमेंट कीजिए, मैं पूरा का पूरा भर के आप लोग को जो है एक वीडियो बना के दे दूंगा कैसे भरते हैं इसको, ठीक है, क्या क्या लिखना है, कहाँ कहाँ और क्या क्या फिलअप करना है, ठीक है। तो आप लोग को डाउट है अगर इसमें तो आप लोग कमेंट ऑप्शन में कमेंट कर दे सकते हैं। अब आते हैं हम लोग का तीसरा पॉइंट है, कंसेंट फॉर्म किसके लिए है भाई। देखिए कंसेंट फॉर्म देख लेते हैं कैसा होता है कंसेंट फॉर्म, ठीक है। तो कंसेंट यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कंसेंट फॉर्म लिखा हुआ है, form of consent from parent और guardian for enrolment in respect of candidate aged below 18 years. मतलब जो कैंडिडेट जो है 18 साल से कम में सेलेक्टेड हो चुके हैं उनको जो है कंसेंट फॉर्म फिलअप करना है। लिखा है my above named son ward, मतलब आप लोग को पेरेंट्स से फिलअप कराना है बेसिकली, ठीक है। नीचे नोट दिया।
हुआ नोट पर sign by the father mother of a candidate in case both are not alive, मतलब अगर आपके माता पिता जीवित नहीं हैं, the statement should be signed by the legal guardian of candidate, मतलब आपको जो, अ, कैंडिडेट के गार्जियन हैं, जो आपको पाल पोस के बड़े किए हैं, उनसे आप लोग साइन करा के लाइएगा, ठीक है। सेकंड है the witness must be gazette officer और द विलेज सरपंच प्रधान, मतलब आप लोगों को जो है ये जो है मतलब आपके, अ, ये सब पूरा का पूरा जो कराना है गैजेट ऑफिसर या सरपंच के सामने कराना है। He should also attest the photograph of candidate, uh, po-, uh, pasted on the top of this form, ठीक है। आप लोग को फोटो लगाना जो लिखा है आप लोग कर सकते हैं, जो 18 ईयर से कम है वो लोग भर सक-, भरेंगे इस फॉर्म को। अब जो है हम लोग का है कोविड नाइन्टीन अंडरटेकिंग किसके लिए है, देखिए उसके ऊपर भी बात कर लेते हैं हम लोग, कोविड नाइन्टीन अंडरटेकिंग क्या है ये सब। तो देखिए इस बार जो है एक नया प्रोसीजर आया है को, अ, कोरोना वायरस के, आप लोग जानते होंगे कोरोना वायरस, अ, कोविड नाइन्टीन चल रहा है आजकल पूरा का पूरा देश में। तो ये इसलिए, अ, कराया गया है ताकि आपको वहाँ पर जब क्वारंटाइन किया जाए, वहाँ पे आप लोग को जो है कम से कम 21 दिन के लिए क्वारंटाइन किया जाएगा, इसलिए इसी के लिए जो है कोविड नाइन्टीन अंडरटेकिंग फॉर्म भरवाया जा रहा है। आई रोल नंबर नेम जैसे ग्रुप यहाँ पे hereby give my consent to subject to quarantine at airman training schools at, मतलब आप लोगों को क्वारंटाइन किया जाएगा एयरमैन ट्रेनिंग स्कूल्स पे, बेलगावी पे, नलिया पे और आवाडी पे। देखिए इस बार जो है जो ज्वाइनिंग होने वाला है वो 3 सेंटर पे होने वाला है, पहला बेलगावी, दूसरा नलिया और तीसरा अवाडी। अवाडी जो चेन्नई में है, ठीक है। In view of COVID-19 pandemic for a period advised by senior medical officers of concerned training institute. Further, I certify that I have given my consent in my full consciousness without any pressure and best of my knowledge. मतलब इसमें कहा गया है कि मैंने जो भी कहा है ऊपर वो मैंने पूरे अपने होशो हवास में कहा है, ठीक है। तो आप लोग इसको फिलअप करके चले जाइएगा, आप लोग को पूरा का पूरा जो है, अ, क्लियर हो जाएगा वहाँ पे। अब बात करते हैं जो हम लोग का नेक्स्ट पॉइंट है, जिनका 21 हो गया है वो क्या करें। देखिए जो जो कैंडिडेट सोच रहे होंगे कि सर मेरा 21 साल जो है ओवर हो चुका है, अब मैं अगर ज्वाइनिंग पे जाऊँ तो मुझे ज्वाइनिंग करने देंगे कि नहीं देंगे। देखिए, देखिए जब आपने फॉर्म भरा होगा, फॉर्म भरने से लेके अभी तक आप लोग का अगर 21 साल हो चुका है तो आप लोग को कोई दिक्कत लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये आप लोगों की गलती नहीं है। ये कोविड नाइन्टीन आ गया, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। वहाँ पे जो 21 प्लस हो रहे हैं लड़के, ज्वाइनिंग के समय पर आप लोग 21 प्लस अगर हो रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप लोग को ज्वाइनिंग पे ले लिया जाएगा। देखिए पहले जो है पिछले वर्ष जिनका 21 प्लस हो जाता था ज्वाइनिंग के समय तक, उनको जो है हटा देते हैं, उनको नहीं लेते हैं वो लोग, ठीक है। लेकिन आप लोगों का जो है रीजन है कोरोना वायरस की वजह से, तो जितना भी ये लॉकडाउन था उसको माइनस करके, माइनस करके अगर आप लोग का 21 प्लस तब हो रहा है तब आप लोग को निकाल देंगे। लेकिन जो अगर आप लोग का कोविड नाइन्टीन का लॉकडाउन, लॉकडाउन, अ, ऐड करके 21 प्लस तब हो रहा है तब आप लोग को नहीं निकालेंगे, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा रीजन है। अब बात करते हैं ज्वाइनिंग टाइम मेडिकल के बारे में। देखिए इस बार जो है काफ़ी कैंडिडेट के जो है मतलब काफ़ी क्या बोल सकते हैं 90% कैंडिडेट के जो है पूरे के पूरे सिलेक्शन में मेडिकल ड्यू का एक नया किस्सा आया है, मेन मेडिकल ड्यू का किस्सा आया है।
तो इस बार मेन मेडिकल ड्यू का एक किस्सा आया है। तो मेन मेडिकल ड्यू का कारण बेसिकली क्या है कि जिनका छः छः महीने का देखिए, जब आप लोग को ग्रीन ग्रीन कार्ड मिलता है तो उसमें छः महीने का वैलिडिटी होती है। तो अगर छः महीने का वैलिडिटी अगर ओवर हो जाता है तो आप लोग को मेन मेडिकल ड्यू मिला है, ठीक है। तो मेन मेडिकल ड्यू मिला है तो कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि सर क्या पूरा का पूरा जो है मेडिकल जो है पूरा का पूरा कंप्लीटली फिर से होगा? नहीं, पूरा का पूरा फिर से नहीं होगा। आप लोग का जो 90 परसेंट या 95 परसेंट जो आप लोग का जो मेडिकल होगा वो पूरा मतलब बाहरी आउटसाइड होगा, मतलब स्कैनिंग स्कैनिंग नहीं होगा, आप लोग का पूरा मेडिकल हो चुका है। जो अब जो मेडिकल कराएंगे वो लोग, वो मतलब बोलते हैं ना, मतलब थोड़ा बहुत कर लेंगे। जैसे मान लीजिए एक प्रीलिमिनरी मेडिकल बोलते हैं, प्रीलिमिनरी मेडिकल मतलब शॉर्ट मेडिकल, वो कराएंगे आप लोग को, पूरा कंप्लीटली मेडिकल नहीं होगा वहाँ पे, ठीक है। अब बात करते हैं एक्स एंड वाई के कट ऑफ के बारे में। देखिए इस बार एक्स का कट ऑफ जो है 34.5 तक गया है। Thirty five, thirty four point five से जो एबव कैंडिडेट हैं वो लोग जो है thirty five, thirty four point five से जो है कुछ कैंडिडेट नीचे जो है स्टैंड बाय में चले गए हैं, ठीक है। और वाई ग्रुप का जो है थर्टी सिक्स गया है, थर्टी सिक्स या थर्टी सिक्स से नीचे जो कैंडिडेट वो स्टैंड बाय में है या निकल गए हैं, ठीक है, ठीक है। तो स्टैंड बाय जो है एक्स ग्रुप का तो क्लियर हो जाएगा, लेकिन वाई ग्रुप का मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ, इसलिए मैं कुछ नहीं बोल पा रहा हूँ, ठीक है। एक्स ग्रुप का जो है लगभग जो है क्लियर हो जाएगा एक्स ग्रुप का, लेकिन वाई ग्रुप का मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ, ठीक है। अब जो आप लोग का ज्वाइनिंग लेटर में है ए बी सी लिख के आ रहा है, देखिए इसका बेसिकली सब मतलब जो मुझे समझ में आया है वो ये है कि आप लोग को जो है ग्रुप में बांट दिया गया है, या आप, आप लोग का ए ग्रुप ये है, जैसे ट्रेनिंग होता है ना, मान लीजिए किसी का ए ग्रुप हो गया, किसी का बी ग्रुप हो गया, किसी का सी ग्रुप हो गया, ठीक है। तो ये सब मुझे लग रहा है कि ग्रुप में बांटा गया है क्योंकि प्रोसीजर जो है बहुत लंबा चलने वाला है, ये पूरा का पूरा कंप्लीटली प्रोसीजर जो है ये पूरा लंबा चलने वाला है, इसलिए आपको ग्रुप में बांटा गया है कि ये ग्रुप को जो मान लीजिए लेट हो गया तो इसको बाद में कराया जाएगा, पहले ए ग्रुप को कराया जाएगा, फिर बी ग्रुप को, फिर सी ग्रुप को, ठीक है। तो पूरा का पूरा मैंने जितने भी पॉइंट लिखे थे मैंने पूरा का पूरा पॉइंट को डिस्कस कर लिया। आपका कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट ऑप्शन में कमेंट कर सकते हैं। और आप अगर पी फाइव फॉर्म कैसे भरें, भरना है आप लोगों को, दिक्कत आ रही है भरने में, तो आप लोग कमेंट ऑप्शन में कमेंट कीजिए, मैं आपको भर के जो है पूरा का पूरा कंप्लीटली भर के उसको दिखाऊंगा कैसे भरते हैं उसको, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट ऑप्शन में कमेंट कर दीजिए, मोटिवेशन कैसा लगा मेरे इस वीडियो का, और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है आप मेरे चैनल पे आती रहें और आप लोग देखते रहें। और वीडियो को लाइक करें अगर पसंद आया तो, और सब्सक्राइब करें चैनल को। धन्यवाद।